मीना ये आम अपने चाचा के घर ले जाओ रीता की यहाँ अच्छा मा चलो भाई मिठ्धू अहाँ देखो बन्या आ रहा है चलो छिप जाते हैं सब ठीक हो रहा है वो छोटी सी लड़की मेरे बेटे की दुलहन बनेगी इच्छोटी है एक ताम ठीक रहेगी कहना मानेगी घर का सारा काम करेगी नौकर की तंखा बचेगी आज मेरा पेटा बाबो शहर से आएगा बड़िया जोडी रहेगी इच्छोटी सी दुलहन कौन है ये च्छोटी सी दुलहन? मीना, अच्छा वाद तुम आ गई आज मैं बहुत परिशानी क्यों? क्या हुआ? मेरी शादी लाला के बेटे के साथ पक्की कर रहे हैं तो तुम हो वो च्छोटी सी दुलहन? आ, च्छोटी सी दुलहन? बणिया बहुत खराब है उसने बाबा से मेरा स्कूल छुड़वाने को कहा है पीता को कैसे बताऊं कि बनिया को मुफ्त की नौकरानी चाहिए नौकरानी क्या है? मुझे अभी शादी नहीं करनी, मैं आगे पढ़ना चाहती हूँ मीना मुझे डर लगता है पिछले महीने एक लगकी बच्छे को जंग देते हुए मर गई वो मेरी उम्र की थी बहन जी ने कहा कि उसकी उम्र मा बनने के लिए कम थी मैं क्या करूँ तुम अपने माता पिता से क्यों ने कहती? कि तुम पढ़ना चाहती हो? कहना तो चाहती हूँ पर अपनी शादी के बारे में बात कैसे करूँ? दादी से पूछते हैं कि क्या करें अम्मा रीता के लिए ये रिष्टा बहुत अच्छा है पर बेटा, रीता तो अभी बहुत छोटी है मेरी अपनी शादी भी छोटी उमर में हुई थी मैं पंदरा की भी नहीं थी जब मेरा पहला बच्चा हुआ ओ कितना तो खुठाया मैंने बच्चा भी नहीं रहा किस मसी मैं तो बच गई मैं नहीं जाते कि रिटा के साथ में भी ऐसा हो अम्मा ची कहती है लड़की की शादी तभी करनी चाहिए जब वो जिम्धारी उठाने लाइक हो जाए देखो उस लड़की को वो पंदरा साल की ब्याही गए बेचारी डन्नी सी जान का क्या हाल हो गया है मगर इतना अच्छा रिष्टा बड़ी मुश्किल से मिलता है अम्मा लड़का डॉक्टर बनने वाला है कैसे छोड़ दू ये मौका पड़ चाचा जी रिता भी तो पड़का डॉक्टर बन सकती है नर्स बन सकती है अगर रिता पढ़ना चाहती है तो उसे पढ़ने दो भाईया मैं सोचता था इस रिष्टे से आप सब उतना ही खुश होंगे जितना कि मैं हमें बेहत खुशी है बेटा लेकिन रीटा की बालिक होने तक रुपना ही ठीक रहेगा मुझे नहीं लगता बनिया तब तक इंतजार करेगा राजू, तुम मिठू के साथ बाजार चले जाओ मैं रीटा के यहां जा रही हूँ क्या करें यह रीटा? सोच रही हूँ क्या करूँ? किस तरह अम्मा और बाबा को मनाओं कि मुझे पढ़ने लिखने दें? दादी भी यही कहती है पर चाचा कह रहे थे कि लड़का डॉक्टर है डॉक्टर है तो क्या हुआ? मिठू, देखो यह सब तूरहट, हैतान तूते मिठू, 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 मिठू अरे, नहीं, इसे मत मारो ओ, मिठू, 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 ओ, मिठू आखे खोलो मिठू अच्छा हुआ आखे खोलो मिठू ये बनिया बड़ा बेरहम है इसका बेटा भी ऐसा ही होगा यहां क्या हो रहा है? हमारे तोटे को चोट लगी है ये ठीक हो जाएगा ना देखता हूँ फिक्र मत करो, जिन्दा है इसे सिर्फ चोट लगी है शुक्र है भग्वान का ओ ओ देखो जिन्दा है बच्चू ठीक हो तुम आपने तो मिठू को ठीक कर दिया पर ये हुआ कैसे? ये सब बनिया ने किया है वो मिठू के पीछे पड़ा है अच्छा ये बात है, अब मैं चलता हूँ कितना अच्छा है कौन था वो? हास क्यों रही हो तुम? ठीक है, मैं ही जाकर पूस्ता कि वह कौन है? मैं अच्छी लड़की कर दीक है अच्छी लड़की कि अच्छी लड़की कर दीक है और मैंने इसकी शादी भी पक्की कर दीक है और यही की अच्छी सी लड़की के साथ ठीक है पिता जी पर वो है कौन? क्या नाम है उसका? उसका नाम रीता है, बड़ी प्यारी चोटी सी बच्ची है बच्ची? क्या उम्रोगी उसकी? इसमें क्या फरक पड़ता है? जितनी चोटी उतनी अच्छी फिर भी क्या उम्र है उसकी? उम्र यह कोई 15 साल की होगी सिर्फ 15 साल की? मैं 15 साल की लड़की से कैसे शादी कर सकता हूँ? यह तो बहुत चोटी है बहुत चोटी से क्या मतलब? मेरी बात की कोई परवानी तुम्हें? ऐसी बात नहीं है पिता जी मुझे शादी से बिलकुल इंकार नहीं है पर लड़की 18 से कम नहीं होनी चाहिए पर क्यों? हमें डॉक्त्री में पढ़ाया गया है कि कम उम्र की लड़की के लिए माँ बनना खतरनाक हो सकता है मैं मजबूर हूँ जबान दे चुका हूँ शादी अगले हपते मैं शादी के लिए राजी हूँ पर तीन साल बात अभी मेरी उम्र ही क्या है? तीन-चार साल तो रुखी सकते हैं न मेरी नाप कटवाएगा वह आदमी बाबू है बनिये का बेटा क्यों? क्या सोच रही हो रिता? नहीं नहीं मैं शादी नहीं करना चाहती कम से कम अभी तो नहीं पहले पड़ूँगी जरो नहीं बाबू भी तुम से शादी नहीं करना चाहता उसने खुद कहा है कहता है लड़की 18 साल की तो हो नहीं ही चाहिए बनिया तो अगले हफते ही शादी करना चाहता है रिता रिये बाबू बाबू चुप मुआ अम्मा बाबा मुझे आपसे कुछ कहना है क्या बात है रिता रिता शामी हाँ हाँ कहो बिट्या मैं मैं आगे पढ़ना चाहती हूँ अजीब मुसीबत है बनिय को छोड़कर बाकी सभी शादी देर से ही करना चाहते है क्या हुआ मिठू तुम ठीक ता हो मैं डोक्टर को लेकर आती हूँ तुम्हें अपने बुड़े बात की कोई परवाह नहीं पिता जी मैं आपकी खुशी के लिए कुछ भी कर सकता हूँ पर कानू नहीं तोड़ सकता 18 साल से कम उम्र की लड़की से शादी करना गयर कानूनी है मुझे इससे कोई मतलब नहीं सुनिये जल्दी आये मेरा तोटा मर रहा है अच्छा तो मैं जाओं पिता जी तो यह सब पढ़ाई तुमने तोटों का इलाज करने के लिए क्या है जाओ मैं बहुत दिन से गाउं नहीं आया इसलिए सब के नाम नहीं जानता वो लड़की कौन थी? वो रिता थी पिता भी शादी नहीं करना चाहती एक दो दिन में ठीक हो जाएगा बाबु बेटा सच बात तो यह है कि हमारी रिता पढ़ाई पूरी करना चाहती है रिता को जरूर अपनी पढ़ाई पूरी करनी चाहिए मैं भी अभी डॉक्टर की पढ़ाई कर रहा हूँ तुम भी? अरे उधर रिता और अम्मा भी पढ़ाई की बात कर रहे है बेटा हमें बेशादी की कोई जल्दी नहीं लेकिन तुम्हारे पिता मतलब वो क्या कहते है सच बात तो यह है कि मेरे पिता मेरी शादी अभी करना चाहते है मुझे बापू की बात मान लेनी चाहिए कहीं मैं उसे खो न बैठो अरे बापू बेटा मुझे इस बढ़ापे में कुछ आराम चाहिए घर में मेरी देखभाल करने वाला भी तो कोई हो पिता जी मैं समझता हूँ लेकिन आपकी देखभाल के लिए तो किसी को रख सकते हैं मैं एक भली औरत को जानती हूँ बैचारी गरेब विद्वा है वो आपका काम कर देगी और फिर हम सब तो हैं ही दुकान के हिसाबने मैं मदद कर दूँगी अच्छा शायद तुम ठीक कहते हो अगले हफते मंगने की रसं कर देंगे सब सगे संबंधियों और जानने वालों को बता देंगे कि शादी तीन साल बाद होगी शादी तीन साल बाद किसकी तुम्हारी मिठू सोचो फिरे सोचो घर की लड़कियों की सोचो क्या उनको खुशिया दे क्या दे गम वे भी तो करके सपने सजाती है